जमाना वदल गया है जिन्दगी वदल गई है हमारी उम्र के लोग याद करें कैसे बेकार के रिष्टों और बंदनों में उल्जे रहते थे हम लोग बाप के चेरे में इश्वर देखते थे हम माँ के चन्नों में सुर्ट दिखाई देता था लेकिन अब लोग समझधार हो गए आज की पीड़ी बड़ी होश्यार और प्रैक्टिकल हो गई है उनके लिए हर रिष्टा एक सीड़ी की दाए जिस पर पाउं रख करके वो आगे निकल जाते और जब उस सीड़ी का कोई इस्तमान नहीं रहता हैं तो उसे घर के टूटे कुर्सी मेस तूटे फूटे बरतन भड़े पुराने कपड़े कल के एक बार की तरह रतिस समझ कर किसी कबाड़ खाने में फेक देते हैं लेकिन जिन्दकी सीड़ी की तरह उपर नहीं जाती है जिन्दकी पेड़ की तरह उखती है माबाप किसी सीड़ी के पहले पायदान नहीं होते माबाप जिन्दकी के पेड़ की चल है पेड़ कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए कितना ही हरा भरा क्यों ना हो जाए जड़ काटने से वो हरा भरा नहीं रह सकता इसलिए आज बड़ी विनम्रता और आदर से मैं पूछता हूँ कि जिन बच्चों की खुशियों के लिए एक बाप अपनी मेहनत की पाई पाई हस्ते हस्ते उन पर खर्च कर देता है वो ही बच्चे जब बाप की आँखें धुंदरी हो जाती है तो उन्हें कत्रा भर रोश्नी देने से क्यों कत्राते हैं एक बाप अगर अपने बेटी की जिन्दगी का पहला कदम उठाने में उसकी मदद कर सकता है तो वो ही बेटा अपने बाप के आखरी कदम उठाने में उसे सारा क्यों नहीं दे सकता है सिंदगी भर अपने बच्चों बर खुशयां लुठाने वाले माबाप को किस चुर्म में आंसुओं और तनाई की सजा सुना दी जाती है अगर वो हमें प्यार दे नहीं सकते तो उन्हें हमसे हमारा प्यार छीने का अधिकार किस ने दिया क्या समझते हैं ये बच्चे कि जिन माबाप को प्यार के बंधन में बांध कर भगवान ने एक किया है उन्हें वो दो हिस्सों में बांट कर अलग-अलग तलपने के लिए छोड़ सकते है क्या इसी दिन के लिए इनसान उलाद मांगता है इसी दिन के लिए अलाद शायद ये भूल रही है कि जो हमारा आज है वो कल उनका होगा अगर आज हम बुड़ हैं तो कल वो भी बुड़े होंगे जो सवाल आज हम कर रहे हैं वो ही सवाल कल वो पूछेंगे